ये संकेत क्या है जो चीन दे रहा है, पहले तो उसको डिकोड करते हैं। गीदड़ भभकी, बुलिंग जो उसका हमेशा का तरीका रहा है, पूरे इलाके में अपना दबदबा करना, बेतुके बयान देना, डराना, ड्रिल्स करना मिलिट्री के, या फिर वो सही में अटैक करने के मूड में है। एक अगला युद्ध इस वक्त पूरे विश्व के सामने है। गौरव।
देखिए, इस समय चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग बहुत ही कठिन परिस्थिति में है, क्योंकि वो अपना अनप्रेसिडेंटेड तीसरा टेन्योर देखना चाहते हैं और उस तीसरे टेन्योर के पहले वो एक बहुत ताकतवर राष्ट्रपति के रूप में उभरना चाहते थे कि माओ जेडोंग के बाद सबसे ताकतवर चीन के राष्ट्रपति वही है।
हम्म
लेकिन ऐसी स्थिति इस समय नहीं हो पा रही है और बौखला गया है चीन nancy pelosi की इस यात्रा से पहले।
हाँ,
हालांकि उसको अंदेशा था, इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बता दिया था कि nancy pelosi जाएंगी, लेकिन वो ये कह रहा है कि उन्हें आश्वासन मिला था। वो दो घंटे सत्रह मिनट जब बातचीत हुई थी चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और America के राष्ट्रपति जो, जो बाइडेन की, चीन का यह आकलन था कि वो नहीं जाएंगी, वो फिर भी आई। चीन बौखला गया है और इसीलिए Taiwan को अब घेर के एक बहुत जबरदस्त युद्धाभ्यास शुरू कर रहा है, जिसमें live missile firing, long range artillery firing और एम्फीबियस असॉल्ट की एक्सरसाइज शामिल है।
जनरल दयाल, अगला सवाल आपसे, और वो सवाल ये कि जब ये कहते हैं कि एक ताकतवर नेता के तौर पर शी जिनपिंग उभरना चाहते हैं, तो यही बात पुतिन के लिए भी है। अब सवाल यही है कि दुनिया के मन में, आम आदमी के मन में डर यही है कि जो यूक्रेन के साथ हुआ क्या वो Taiwan के साथ होने वाला है। आपको क्या लगता है?
देखिए, जो यूक्रेन के साथ हुआ वो एक डिफरेंट स्ट्रैटेजिक सिचुएशन है, एक डिफरेंट, उसको दोनों को एक कंपेयर करना बड़ा बड़ा डिफिकल्ट वो है और मैं नहीं समझता ठीक होगा। यूक्रेन और रशिया का एक डिफरेंट बैलेंस ऑफ पावर था, यहाँ एक डिफरेंट बैलेंस ऑफ पावर है। यूक्रेन में America के वो इंटरेस्ट नहीं थे जो America के Taiwan में इंटरेस्ट है। अगर Taiwan कल चाइना अगर Taiwan को जबरदस्ती कब्जा लेता है तो फिर ये Taiwan पर नहीं रुकता, फिर complete Asia Pacific, complete Indo Pacific, complete जो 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 रिंग है यहाँ पे साउथ चाइना सी में, वो कंप्लीट डिस्टेबलाइज हो जाता है। और ये ये लड़ाई जाके वहीं रुकती है जहां से जापान ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में America के साथ शुरू की थी, ये यहाँ नहीं रुकेगी।
हम्म हाँ।
तो ऐसे में मैं नहीं समझता। देखिए, ये जो आप बिल्कुल ठीक कह रहे, चाइना की जो स्ट्रैटेजी है उसके तहत चाइना काम कर रहा है। शी जिनपिंग को इन चीजों से कोई असर नहीं पड़ता। ये वो ये वो तानाशाह हैं जिनको जिनको अपने देश में कैसे तीसरी बार राष्ट्रपति बनना है, क्या करना है, वो सब उनकी प्लान्ड है, उसमें कोई ज्यादा पब्लिक ओपिनियन की कोई आवश्यकता नहीं है। हाँ, वो ड्रिल्स करेगा, पूरे के पूरे Taiwan स्ट्रेट को ब्लॉक रखेगा, कुछ इकोनॉमिक ब्लॉकेजेस करेगा, ये ड्रिल्स करता रहेगा, Taiwan को स्केयर करेगा। लेकिन मैं दाद देता हूं America की, मैं दाद देता हूं उनकी स्पीकर की कि ये बहुत पहले कर देना चाहिए था। चाइना का हौसला वहीं से बढ़ने लगा नाइनटीन एटीज़ में, जब से America ने कहा चाइना वन पॉलिसी, चाइना पर जब से America बार बार बोलने लगा, चाइना के हौसले बुलंद हो गए। वरना सिक्सटी टू वॉर के बाद अगर आप देखें globally, China was marginalised. China ने जो भी कुछ किया हमारे साथ भी सिक्सटी सेवन में, हमारे साथ भी एटी सेवन में, उसको करारी मुंह की खानी पड़ी। ये चाइना की पूरी एक्सपेंस, America ने कुछ सोचा था उसको इकोनॉमिकली यूज करने की, जैसे कॉलोनाइजेशन को यूज किया था ना, जैसे स्लेवरी को यूज किया था, तो उस पूरे के पूरे मुद्दे में कहीं ना कहीं चाइना उभर गया।
ठीक है, हम्म,
और चाइना की ये जो आज के दिन जो स्टांस है, मैं नहीं समझता इससे कोई डिस्टेबलाइजेशन आएगी, कोई बड़ी लड़ाई निकलेगी। देखिए, हमने यूक्रेन के टाइम पे भी वो अंजना आपके सामने कहा था कि एक बहुत डिफरेंट कंसेप्ट है, रशिया करेगा। रशिया की स्ट्रैटेजी दो हज़ार दो से एक एक स्ट्रैटेजी अनफोल्ड हो रही थी जिसको प्रिपेयर करके कर रहे थे, लेकिन Taiwan में अब तक ऐसा कुछ नहीं, सत्तर साल से ऐसे ही करता रहा है चाइना, लेकिन चाइना ने कभी जरूरत नहीं की कि वो Taiwan पे अटैक करे।
ठीक
Taiwan की जो जो Taiwan की कंप्लीट टेरेन है, Taiwan की जो स्ट्रैटेजी है, डिफेंस प्रिपरेशन है, वो डिफरेंट लेवल की है और इसके बड़े सीरियस परिणाम होंगे।
ठीक,
और क्यों चाहेगा चाइना ऐसा करना? चाइना को अपना इकोनॉमिक ग्रोथ है ना।
हम्म
अगर कल ऐसा होता है, आपने एक सवाल पूछा था, अगर कल ऐसा होता है तो भारत भारत को तो बहुत फायदा है।
हम्म
इसका मतलब चाइना की जो इकोनॉमिक है, चाइना की जो चाइना की जो कंप्लीट इस एरिया के थ्रू जो ट्रेड है, चाइना का जो मैन्युफैक्चरिंग है, उस पर असर तो पड़ेगा ना, चाइना की इकोनॉमी पे असर पड़ेगा, जो चाइना नहीं चाहता इस टाइम पे, और उसका भारत फायदा उठा सकता है। मेरा मानना अपना ही है।
ठीक है।